तो चलिए इनको बनाना शुरू करते हैं बिना देर किये तो यहाँ पर मैंने ले लिया है यह आधा किलू बधुआ जिसे मैंने अच्छे से धो के वाश कर लिया है और इसको हम एक सैड में रख देते हैं अब यहाँ पर हमने कूकर लिया है उसमें हमने थोड़ासा डाला है सरसुका तील और इसमें हम घरम हो जायेगा डाल देंगे तोड़ासा जीरा आदा चमच एक मृश्ग तोड़के डाल देंगे उसके बाद इसमें हम डालेंगे दो चमच बारी कटा हुआ लसन इससे बहुत ही ज्यादा अच्छा इसका टेस्ट आएगा तो देगे लसन हमने इस तरह की से हलका गोल्डन ब्राउन भून लिया है अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने बत हुआ रखा था तो सारा बत हुआ हम डाल देंगे और उसको हम उसमें थोड़ असा नमक डाल देंगे हम ताकि इसमें टेस्ट भी आए और इसको अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसमें लगा लेंगे एक सीटी, तो देखिए यहां पर एक सीटी आथ, अब मैं यहां पर कोकर खोल रही हूँ, तो देखिए, यहां पर बतवा, हमारा जो अच्छा ऐसा गल जुका है, और इसमें यह जो पानी है, इसको भी हमें वेस्ट नहीं कर रहे हैं, इसको और एक कटोरी मैंने डाला है इसमें मक्के का आठा थोड़ा सा जेरा जाएगा थोड़ी सी एजवाइन हाथों से क्रेश करके डालेंगे और आधा चम्मच मैंने यहां पे लिया है साबुद धनिया जिसका टेस्ट बहुत अच्छा जाएगा एक मिर्च थोड़ी सी तोड़ क बत होँद पानी संगे नाल देंगे तो छितने बुर यहां के कतनी कौन्टिटी तो नफ से ले सकते हैं मैं थोड़ा सा छोड़ धीआ है तो अभी यह गरम था इसकों से मेल फजा मैं और सॉफ्ट भी नहीं लगाना है तो आप इसे मीडियम लगाईएगा क्योंकि आठा रखे रखे थोड़ा सा सैट हो जाएगा और लगा के मैंने इसे अच्छे से मैश कर लिया है अब इसको हम 10 मिनिट के लिए रेस्ट दे देंगे तो 10 मिनिट हो चुके हैं उसके बाद इसक का पिया ले सकते हैं आठा डस्ट कर लेंगे और इसको हम अच्हे से बेंगे तो देखिए यहाँ पर इस तर इक से मैंने इतना बड़ा बेल लिया है जितना आपके आसना बेल सकें अपना बेल लिजेए आप कोई भी कटर ले लेजिए कोई काटोरी कोई ग्लास जिस इसका आप इसको कट कर लीजिए तो यहाँ पर मैंने बावल लिया है उससे ही देखिए कट हो चुकी है अब मैं सारी पूरिया इसी तरीके से कट कर लेती हूँ चलिए अब इसको हम फ्राइ कर लेते हैं तो इसको मीडियम फ्लेम पर आप इसे इस तरीके से एक कर्चली की है तो देखिए यहां पर फूली फूली पूरिया बनने वाली है जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है आप इसे किसी भी सबजी अचार चटनी के साथ चाय के साथ खाए यह बहुत ही मजे की बनती है एक बार मेरी ये रेसिपी जरूर ट्राइ करेगा और मुझे कमट बॉक्स में जरूर बताएगा कि आपको ही मेरी रेसिपी कैसी लगी क्योंकि इस टाइम सड़ियों का सीजन है बतवा आ रहा है तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइगा अगर बच्चे नहीं खाते है इस तरह के से बच्चे मांग मांके खाएंगे और आप टिफिन में भी यह बना के दे सकते हैं डोब आप पहले से लगा के रख लिएजिए रात में और सुबह नाश्ते में या टिफिन बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हैं तो कैसे लगी मेरी रेसिपी आपको अच्छे लगी है तो प्लीज लाइक कर लिजेगा चैनल पे नहे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएगा मेरी आने वाली सारे रेसिपी सबसे पहले आपको मिलेगी थैंक्यू